Hello everyone and welcome to onlyias। स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में, जहां हम बात करने वाले हैं अप्रोच के बारे में, जो अप्रोच हमारी होनी चाहिए Indian Society और Social Issues को लेकर। कैसे ये टॉपिक मेंस का एक इंपॉर्टेंट पिलर है और किस तरह हमारा प्लान है अपने लेक्चर्स में उसे कवर करने का। और अगर आप आगे जो भी पेपर्स पढ़ रहे हैं या जो भी आर्टिकल्स पढ़ रहे हैं या जैसे भी आप चीज़ें आगे ऑर्गेनाइज करेंगे, अपने नोट्स की बात हो गई या व्यू पॉइंट की बात हो गई, उसमें आपको कौन सा स्टेप लेना चाहिए, कैसे कवर करना चाहिए, उसकी बात हम यहाँ करेंगे। तो पहली बात, आपको पता है Indian Society एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कुछ लोग Indian Society से कंफ्यूज होके इसको सोशियोलॉजी बना देते हैं। तो याद रखिए, हम सोशियोलॉजी ऑप्शनल नहीं पढ़ रहे हैं। जितना सोशियोलॉजी के थिंकर्स हैं या जो वहाँ का डेटा है वो आपको यहाँ ज़रूरत नहीं आंसर में यूज़ करने की। बिना उसे यूज़ किए सिंपल आप अपनी ऑब्जर्वेशन स्किल से जो देख रहे हैं, जो समस्याएं हैं समाज में, और अगर आपने उसके ढंग के नोट्स बनाए हैं तो ये एक तरह का कॉपी पेस्ट टॉपिक बन जाता है, क्योंकि यहाँ काफ़ी ईजी होता है ये पता लगाना, अच्छा ये टॉपिक न्यूज़ में रहा है, समाज पे इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है, तो उस पर क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है। जैसे पिछले साल अगर मैं आपसे पूछूं कौन सा टॉपिक 2020 में आपको लग रहा है सबसे रेलेवेंट था, प्रीलिम्स में अक्सर ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं। मेंस में आप हिस्ट्री या ज्योग्राफी में जो सोच के जाते हैं या फिर इकोनॉमी में अक्सर थोड़ा कंफ्यूज कर देते हैं वो, लेकिन Society में अक्सर क्वेश्चंस आ ही जाते हैं। 2020 का मैं आपसे पूछूं, आप कहेंगे कोरोना वायरस, उस पर क्वेश्चन आया था, आया था, पेंडेमिक पे क्वेश्चन आया था, क्योंकि समाज पर उसका बहुत ही बड़ा प्रभाव पड़ रहा था और हम उसको विटनेस कर रहे थे। वो आंसर करना थोड़ा सा आसान हो जाता है बाकी चीज़ों के मुकाबले, लेकिन जो चीज़ें यूपीएससी में आसान होती हैं वो उतनी ही ट्रिकी हो जाती हैं, क्योंकि वो सिर्फ आपको ही नहीं आता, सामने वाले को भी आता है। तो एक रटा रटाया आंसर आपको शायद थोड़े से मार्क्स कम दिलाएगा। अगर आप बेटर प्रिपेयर्ड हो, बेटर ओरिएंटेशन के साथ उस टॉपिक को देखें तो आपको बेहतर मार्क्स दिलाएगा। तो यही हम समझते हैं कि यहाँ इस टॉपिक को कैसे कवर किया जाए और कौन से एरियाज पे हमें फोकस करना है। असल में Society और Social Issues का टॉपिक इस पजल की तरह है, जहाँ पे आपके पास टुकड़े तो हैं, बस उनको अपने आंसर्स में सही तरह से सजोना है। जो एक दो पॉइंट्स मिसिंग है वो हम इस लेक्चर्स में कवर करेंगे, कंटेंट आपको मिलेगा ही। उन सभी के थ्रू हम एक एक चीज़ को एनालाइज करेंगे, Previous year क्वेश्चंस देखेंगे और क्या एक ट्रेंड रह रहा है, किस तरह क्वेश्चन बनते हैं वो जानने की कोशिश करेंगे। ये लेक्चर्स, अ, बेसिकली जो हमारा comprehensive solutions to main CSM programme है उसके ऊपर, उसमें भी इंक्लूडेड है, और प्रारंभ प्रोग्राम में तो आपको मिलता ही है, जहां फोकस हमारा ये है कि भाई आंसर राइटिंग प्रॉपर तरीके से हो, आप बेहतर तरीके से एनालाइज कर पाएँ टॉपिक्स को, कैसे अपने आंसर्स लिखने हैं और कैसे उनको समझना है, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। Society क्या स्पेसिफिक आपसे रिक्वायर कर रही है उन सब के बारे में बात करेंगे। ये आपको प्रारंभ कोर्स में भी मिल रहा है जो आपको पता ही है। आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले कोई भी टॉपिक अगर पढ़ना है तो आपको पता होना चाहिए सिलेबस। मेंस में चीज़ें वेल डिफाइंड हैं, और जब चीज़ें वेल डिफाइंड होती हैं तो हमारे लिए आसान हो जाता है उसको लिमिट करना कि भाई इतना ही पढ़ना है, क्योंकि क्या नहीं पढ़ना है, what not to read is as important as what to read. क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना सब इक्वल समावेश में आता है, यहाँ क्या नहीं पढ़ना वो इंपॉर्टेंट है। सिलेबस में अगर आप देखिए स्पेसिफिकली मेंशन्ड है salient features of Indian society, diversity, role of women, women organisation, population, associated issues, poverty, development issues, urbanisation, effects of globalisation, social empowerment, communalism, regionalism, secularism. ये टॉपिक्स अगर आप देखें बहुत ही ब्रॉड हैं, हमेशा कुछ ना कुछ बदलाव हमारी Society में होता रहता है।
अगर पिछले कुछ सालों से हम देखें, पेंडेमिक आया, पेंडेमिक ने फैमिली स्ट्रक्चर पे क्या इंपैक्ट डाला, स्टूडेंट्स की लाइफ पे क्या फ़र्क आया, वुमेन लाइफ पे क्या फ़र्क आया उसका, पॉपुलेशन पे क्या चेंजेस आ रहे हैं, पॉवर्टी बढ़ी या घटी। आपने हाल में देखा, हाल में हंगर इंडेक्स में India की रैंक और ज़्यादा गिर गई। तो जो ये सिचुएशन है ये किसकी वजह से है? पेंडेमिक की वजह से भी एक तरह से हो सकती है, इकोनॉमी बुरी तरह प्रभाव, प्रभावित हो रही है, मतलब वो सारी चीज़ें एक दूसरे से एसोसिएटेड हैं। तो जब भी आप Society को पढ़ रहे हैं तो जो एसोसिएशन ऑफ डिफरेंट फैक्टर्स है उसे अगर आपने ढंग से एनालाइज कर लिया तो चीज़ें आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएंगी। ग्लोबलाइजेशन हुआ, ग्लोबलाइजेशन का इंपैक्ट क्या हुआ Indian Society पे? अभी अगर हम पेंडेमिक को भी देखें तो उसमें भी ग्लोबलाइजेशन का रोल है। अगर ग्लोबलाइजेशन इस तरह से नहीं हुई होती तो अभी जो Society पे इंपैक्ट है इस बीमारी का उतना नहीं फैला होता, शायद उतना स्प्रेड आउट नहीं होती है डिजीज़ उतना ईजिली जितनी ईजिली ये हुई है। लेकिन ये भी रियलिटी है कि अगर ग्लोबलाइजेशन नहीं हुआ होता तो जो वैक्सीन आज इतनी जल्दी पूरी दुनिया में बट गई, एक ग्लोबल इनिशिएटिव लॉन्च हुआ, उतना ईजी शायद नहीं हो पाता। उतनी जल्दी आज तक किसी बीमारी के लिए लोगों को वैक्सीनेट नहीं किया जा सका है। अभी हम देख रहे हैं ग्लोबलाइजेशन की वजह से ही मान लीजिए क्वाड की कंट्री साथ आई हैं, वो कह रही हैं कि भाई हम लॉजिस्टिक्स दे रहे हैं, आप वैक्सीन डेवलप करो, जो आपने आईआर में पढ़ा होगा, या फिर कैसे इसकी वजह से जो चेंजेस आ रहे हैं इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, या फिर इसकी वजह से जैसे चेंजेस आ रहे हैं आपकी लाइफ में, आप कैसे मोर वर्क फ्रॉम होम की बात आ गई, आप ये वीडियोस घर से भी देख रहे हैं और अब आप इजीली देख पा रहे हैं। पहले लोगों को बड़ी समस्या हुआ करती थी क्योंकि साइकोलॉजिकल बैरियर था, वो ब्रेक हो रहा है। तो देखिए वही एक टॉपिक है, वो इशूज़ हैं। जब भी आप किसी इशू को पढ़ रहे हैं, ये सारे जो कोर फैक्टर्स हैं ना, वुमेन इशू, वुमेन के बारे में उस पर क्या प्रभाव है, फैमिली पे क्या प्रभाव हो रहा है, आपके जीवन में क्या प्रभाव हो रहा है, इसके बारे में अगर आप सोचते हुए चलेंगे, थोड़ा सा टाइम दे देंगे तो ईजी हो जाएगा। ऐसे कुछ टॉपिक्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा प्रभाव डालते हैं Society पे, उन टॉपिक्स पे आप एक बार ये सिलेबस देखिए, अच्छा ये सारे कीवर्ड्स हैं, इन कीवर्ड्स पे इस चीज़ का क्या असर हो रहा है, तो उससे आपको अपने आप कुछ पॉइंट्स मिल जाते हैं जिसके लिए आपको बहुत ज़्यादा कंटेंट की मेहनत नहीं करनी है। सवाल है कि वो थॉट प्रोसेस डेवलप करना, जो हम कोशिश करेंगे अपने लेक्चर्स में आपको सिखाने की। अगली बात आती है, ये ही पेपर वन तो है ही, पेपर टू में Social Issues का टॉपिक जो है वहाँ भी ऑब्वियसली Indian Society ही कवर करती है, हम उसे भी कवर करेंगे। यहाँ पर वेलफेयर स्कीम्स की बात आ रही है वल्नरेबल सेक्शन के लिए, इंस्टीट्यूशंस और बॉडीज़ जो प्रोटेक्शन और वल्नरेबल सेक्शन के लिए होती हैं, डेवलपमेंट मेंटल मैनेजमेंट या सोशल सेक्टर सर्विसेज में हेल्थ हो गई, एजुकेशन हो गई, इसमें क्या क्या काम हो रहा है, पॉवर्टी और हंगर रिलेटेड जो भी डेटा है या जो भी चीज़ें चल रही हैं, जो समस्याएं हैं अलग अलग राज्यों में, वो अगेन गरीबी किस पे प्रभाव डालेगी? आपके समाज पे। और अगर आप इस समाज में रह रहे हैं, मान लीजिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं काफ़ी ज़्यादा तल्लीनता के साथ, फिर भी आप समाज से कट तो नहीं गए हैं। जो समस्याएं आप अपने आसपास देख रहे हैं उस पर आपको एक पर्सपेक्टिव अगर बिल्ड कर लिया आपने तो कुछ पॉइंट्स तो आपके पास अपने आप आ जाएंगे। और होता यह है कि Indian Society हर साल लगभग पचास मार्क्स के क्वेश्चन इससे आते हैं, पचास मार्क्स साठ मार्क्स के क्वेश्चन सीधा पेपर वन टू के हिसाब से लगा लें तो लग जाते हैं। लेकिन Society इससे कहीं आगे जाती है। Society का रोल आपके टॉपिक सिलेबस की बात कर रहा हूँ मैं, Indian Society टॉपिक आपको कम से कम मेंस में एक सौ चालीस नंबर लाने तक हेल्प कर सकता है। अब आप कहेंगे ये कैसे पॉसिबल है? ये ऐसे पॉसिबल है कि जब आप ऐसे लिखते हैं, ऐसे में Society टॉपिक से मिलता जुलता बहुत सारे, बहुत सारा कंटेंट होता है, बहुत सारे टॉपिक सीधा होते हैं जो आपको सोशल एनालिसिस जो है आप सीख रहे हैं इस टॉपिक में करने के लिए, जो आंसर राइटिंग के लिए आप यहाँ कंटेंट डेवलप करेंगे, जैसे आप इश्यूज़ को समझेंगे वो आपको मदद करेगा ऐसे राइटिंग में आपके कंटेंट को बिल्ड करने के लिए। सो आप ऐसे राइटिंग में उसका यूज़ कर सकते हैं। एथिक्स के केस स्टडीज़ की बात कर लें, वहाँ भी डायरेक्टली जब आप मैंने कहा ना आप सोशल एवेल्युएशन कर रहे हैं कि इस चीज़ से क्या इंपैक्ट पड़ रहा है Society के अलग अलग सेगमेंट्स को। जैसे अगर आप हो सकता है तो एक पूरा इसके लिए तो मैं सजेस्ट करूंगा आप एक वल्नरेबल सेक्शन ही बना ले पूरा। Vulnerable section in the sense, vulnerable section में जैसे मान लीजिए आपने डाल दिया S C S Ts, minorities, women, tribals, या अलग अलग सेक्टर्स का आपने एक बॉक्स बना लिया, वहाँ पे कौन सी स्कीम काम कर रही है, उनके एजुकेशन पे कौन सी स्कीम काम कर रही है, उनके सोशल अपलिफ्टमेंट पे कौन सी स्कीम काम कर रही है, स्टैंड अप प्रोग्राम क्या है, रोशनी योजना क्या है, इस तरह की कुछ योजनाएं, स्कीम्स आप अगर रखेंगे अपने पास तो आपको पता लगेगा अच्छा ये स्कीम इनके एजुकेशन में फोकस कर रही है, ये स्कीम इनके इनोवेशन पे फोकस कर रही है, ये इनको स्किल बिल्ड करने की मदद कर रही है, तो आपको पता अच्छा ये वल्नरेबल सेक्शन है, इनकी ये समस्याएं हैं। अगर आप एक हैंड रिटन एक ऐसा डायग्राम भी बना लें कि भाई फॉर एग्जाम्पल आप मान लीजिए वुमेन इशूज़, वुमेन इशूज़ में आप ऐड कर सकते हैं कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, mobility. Mobility in the sense महिलाएं बाहर जा ही नहीं सकती पढ़ने क्योंकि पैट्रियार्की है प्रॉब्लम। तो मोबिलिटी की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए गवर्नमेंट की कौन सी स्कीम्स हैं, वो आपको अगर सिर्फ एक ऐसा हैंड ड्रॉन मैप भी आपने बना लिया, मोबिलिटी की आप समस्या है कि अब लोग महिलाएं जो है वो बाहर जाके काम कब कर पाएंगी या पढ़ने कब जा पाएंगी जब सिक्योरिटी हो, उसके लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, क्या कोई हेल्पलाइन नंबर है, क्या पुलिस में महिलाओं की संख्या बढ़ाई है, क्या हमने सिक्योर कैंपसेस बनाए हैं, क्या हमने जो लॉज हैं वर्क प्लेस पे उनमें कुछ गाइडलाइंस आई हैं, विशाखा गाइडलाइंस कुछ है, या इस तरह की जो भी चेंजेस हैं आप उसके कोर सेक्टर से लगा सकते हैं। मोबिलिटी की बात आ गई, फिर वुमेन एजुकेशन पे कौन सी स्कीम है, उनके हायर एजुकेशन में क्या काम किया जा रहा है, प्राइमरी एजुकेशन में क्या काम किया जा रहा है, क्या उनके लिए हॉस्टल्स हैं, तो कस्तूरबा गांधी जो जो छात्रावास होते हैं वो क्या है, वहाँ भी कुछ टाइम से वो न्यूज़ में रह रहे थे। फिर पेंडेमिक की वजह से वुमेन पे क्या इंपैक्ट हो रहा है, उनके एजुकेशन हाउसिंग सब पे क्या फ़र्क पड़ रहा है, ये हम कोशिश करेंगे हम ऐसे एनालाइज करें। और मैं भी आपको सजेस्ट करूंगा जब भी आप कोई टॉपिक देख रहे हैं तो एक एक पेज के भी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मेंशन है सिलेबस में, उनका अगर आप ऐसा हैंड ड्रॉन कुछ अपने हिसाब से सिर्फ ड्रॉ कर लेंगे अच्छा ये चीज़ें हो रही हैं, इससे आपकी बिल्डअप होती है थॉट प्रोसेस, और यही इस पूरे टॉपिक का खेल है। क्योंकि प्रीलिम्स के लिए आपने बहुत सी चीज़ें पहले ही समझी हैं, बहुत से स्कीम्स को पहले रट्टा मारा है, लेकिन यहाँ रट्टा नहीं मारना, यहाँ सोचना है, उसको प्रेजेंट करना है, और कैसे प्रेजेंट करना है, क्वेश्चन को कैसे एनालाइज करना है, वो एक इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट है जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे। अब सबसे पहली बात, what is society? So society is web of social relations which is always changing, where an individual forms the basic unit of it. किसी भी Society में खेल वही है सोशल रिलेशंस का, जो हमेशा बदलते रहते हैं। जो ये बदलाव है सोशल रिलेशंस का, ये क्या होता है, कैसे ये रिलेशनशिप्स चेंज हो रही हैं। जैसी रिलेशनशिप आज से लेट्स से दस साल पहले या आप लेट्स से बीस साल पहले एक फैमिली में India में हुआ करती थी, कैसे India मूव कर रहा है from a joint family to an nuclear family. तो क्या बदलाव देखते हैं? एक जॉइंट फैमिली पहले क्यों रिक्वायर्ड हुआ करती थी? क्योंकि लोग एक साथ रहा करते थे। आज क्यों जॉइंट फैमिली नहीं रही, क्यों न्यूक्लियर फैमिली बन रही है? सिर्फ आपको दस सेकंड लगेंगे, आप थोड़ा सोचिए इस तरफ, क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों स्ट्रक्चर चेंज हो रहे हैं। क्या आप वहाँ रह रहे हैं जहाँ आपकी फैमिली हमेशा रहती थी? क्या आपके फादर वहाँ हैं जहाँ आपके दादाजी रहते थे? या या जो भी फैमिली के डायनामिक्स हैं वो चेंज क्यों हो रहे हैं? क्योंकि अब मोबिलिटी बढ़ गई है, अब अपॉर्चुनिटी आपको कहीं और मिल रही है। हमारा जो फ्यूडल सेटअप था वो टूट गया।
अब हम एजुकेशन के लिए, अपॉर्चुनिटीज़ के लिए अलग-अलग जगह जा सकते हैं और हमारे पास संचार के साधन उपलब्ध हैं। आप कम्युनिकेट कर सकते हैं, आप ईजिली ट्रांसपोर्ट मूव कर सकते हैं। एक तो वो, और दूसरा जॉइंट फैमिली से हम न्यूक्लियर फैमिली इसलिए ही मूव कर गए, क्यों? क्योंकि अब रहना महंगा पड़ गया, cost of living has gone up, cost of living ऊपर चले गई, साइकोलॉजिकल भी चीज़ें चेंजेस हुई हैं, सोशल स्ट्रक्चर चेंज हुआ है। तो ये सभी चीज़ें, जॉइंट फैमिली में क्या होता था, हर फैमिली मेम्बर आपके लिए एक तरह का एक सेफ गार्ड होता था। अगर आप बीमार पड़े तो आपको कोई हेल्प कर देगा, कोई आप, अगर आप किसान हैं, वहाँ पे ज़्यादा ज़रूरत थी कि चलो पूरा परिवार जाए खेतों में काम कर रहा है। अब वो सिस्टम रहा नहीं, वो स्ट्रक्चर ब्रेकआउट हो चुका है। तो उसके ब्रेकआउट होने के बाद जो चेंजेस हो रहे हैं कि अब लोगों का प्रोफेशन जैसे चेंज हो रहा है, उसी हिसाब से लोगों की इंक्लिनेशन बदल रही है कि वो कैसे रहना है। हम एक ज़्यादा इंडिविजुअलिस्टिक Society की तरफ बढ़ रहे हैं, उसके फ़ायदे नुकसान क्या है वो आप बाद में सोचिए, पर क्यों हो रहा है, आपने क्यों को ही सोचा तो बहुत कुछ है, वही सॉल्व है, सब आपकी चीज़ आपके दिमाग के अंदर सेटअप है जो ऑब्जर्व करके आप बता सकते हैं। ये नहीं सारा पता है नहीं, कुछ चीज़ें आपको सोचनी पड़ेंगी क्योंकि आप बहुत कुछ ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, मेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। तो जब आप न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स पढ़ रहे हैं, अगर मान लीजिए आपने हाल के समय में कोई आर्टिकल पढ़ा कि रिफ्यूजी क्राइसिस हो रही है, रिफ्यूजी क्राइसिस क्या सिर्फ देशों से देश में होती है? जो माइग्रेशन की मूवमेंट्स होती है उनका क्या होता है, जो माइग्रेंट्स मूव करते हैं। फॉर एग्जाम्पल कश्मीर में हमने देखा जो कई नॉन लोकल्स थे उनको आतंकवादियों ने मार गिराया, उनको वहाँ से भगाने के लिए। तो वो जो माइग्रेशन वहाँ से हो रही है वो क्या दिखाता है, Society कैसे मूव करना। पेंडेमिक में देखा इतना ज़्यादा माइग्रेशन हुआ लोगों का, जो अपने घरों वापस गए, घरों को वापस गए, और जो चेंजेस आप Society में देख रहे हैं उसका क्या प्रभाव होता है, क्या अर्बन सेटअप है, क्यों आखिर कोई व्यक्ति जो लेट से उत्तर प्रदेश या बिहार में अपनी ज़िंदगी को रिस्क पे लेके कश्मीर जा रहा है जब पता है वहाँ की हालत ख़राब है, क्योंकि वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, उनके पास कमाई के साधन नहीं है, तो इसलिए वहाँ मूव कर रहे हैं। माइग्रेशन किसकी वजह से हो रहा है? अपॉर्चुनिटी की वजह से हो रहा है। वहाँ पे पैसे कमाने का उनको लग रहा है कॉम्पिटिशन कम है, बड़े शहरों में जाएंगे बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन है। अगर हमने अपने अर्बन सिटीज़ को जैसा डेवलप अभी किया है वैसे डेवलप करने के बजाय कुछ कॉन्ग्लोमरेट गाँव के आसपास बनाए होते, कुछ अर्बन सिटीज़ डेवलप किए होते, जो गवर्नमेंट की अब कोशिश है, तो चीज़ें आसान होती, राइट। यूपी, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, इस रीजन में जहाँ से बहुत ज़्यादा माइग्रेंट्स बाहर जाते हैं, वहाँ अगर हमने सेटअप किए होते विलेजेस, कुछ इस तरह की अर्बन सेटअप उनके पास होते, तो वहाँ उनके पास अपॉर्चुनिटीज़ होती। हमने वैसा सेटअप नहीं किया Society को, इकोनॉमी को, इसलिए उसका प्रभाव है कि माइग्रेशन अब हो रही है। तो ऐसे क्वेश्चन आप ग्लोबलाइजेशन Society में देखते हैं जो आप सोच के आंसर कर सकते हैं, पर वो सोचना कैसे है वो समझते हैं। पहले आप देखिए Previous year questions को कि क्या हो रहा है, कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं। जब आप Previous year questions देखेंगे वहाँ से आपको सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक रियलिटी पता चलेगी कि भाई क्या चीज़ें हो रही हैं, कैसे मूव कर रही हैं, क्या उसकी इकोनॉमिक रियलिटी है, क्या सोशल रियलिटी है, समझिए। फिर आप देखिए क्यों हो रहा है, जो प्रॉब्लम है, जो इशू है वो क्यों हो रहा है, Indian Society क्या है, फैमिली का स्ट्रक्चर क्या होता है, कैसे होता है और क्या चेंजेस उसमें हो रहे हैं, किसकी वजह से हो रहे हैं और कौन कर रहा है।
इसके कई सारे फैक्टर्स होते हैं, वो हम डिटेल में भी टॉपिक करेंगे तो करेंगे। फैमिली स्ट्रक्चर कैसे चेंज हो रहा है, किस तरह की फैमिली के बॉन्ड, किनशिप बॉन्ड हुआ करते हैं Society में, कैसे बदलाव हो रहे हैं। थोड़ी सी डिटेलिंग तो आपको करनी चाहिए, पर डिटेलिंग पे क्वेश्चन कम आते हैं, अप्लाइड क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं Society पे। तो आपको ऑब्जर्वेशन स्किल्स का इस्तेमाल करना है, इश्यूज़ को समझना है और हमेशा सॉल्यूशन ओरिएंटेड रहना है। As an IAS you are suppose to solve the problem. तो as an answer you have to always give an outlook जहाँ आप सवाल को, जो समस्या है उसका निदान भी बता रहे हैं। तो अगर आप एक किसी इशू को देख रहे हैं और सोच रहे हैं इसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है, गरीबी का क्या सॉल्यूशन है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स में India इतना नीचे आ गया, किस वजह से आया, आपने आर्टिकल में पढ़ा है, आपने इसको याद भी कर लिया होगा रैंक कौन सी है, कितना ड्रॉप हुआ ये भी याद होगा आपको। पर यहाँ हमें काम है कि वो जो ड्रॉप हुई है उसके कारण क्या है और उसका सॉल्यूशन क्या है। अक्सर जो आप आर्टिकल हमारे वीडियोस भी देखते हैं एडिटोरियल के, वहाँ भी हम डिस्कस करते हैं कि सॉल्यूशन ओरिएंटेड कैसे रहा जाए, क्या सॉल्यूशन होना चाहिए। कुछ तो आप अपने इनोवेटिव सॉल्यूशन भी सोच सकते हैं अपने आसपास देख के, वो भी ऐड करें आप तो आपके आंसर में वेट आता है। तो आप Society को समझेंगे, एथिक्स को समझेंगे और अलग-अलग क्वेश्चंस को देखते हुए सॉल्यूशन क्या हो सकता है उसका वो सोचने की कोशिश करेंगे। ये सब करने में ज़्यादा टाइम नहीं जाना आपका। जो भी चीज़ें बता रहा हूँ, जो आप आर्टिकल पढ़ते हैं वैसे भी करंट अफेयर्स के लिए, आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए, ये चीज़ें आपके लिए ईजी हो जाएंगी। Society आप पढ़ लेंगे टॉपिक तो कंपेरेटिवली आपके लिए ऐसे ही ईजी हो जाएगा। तो जो कॉज और इंप्लीकेशन है, जो भी डिसीजन लिए जा रहे हैं उसका क्या फ़र्क है, कहाँ वो डिसीजन लिए जा रहे हैं, क्यों लिए जा रहे हैं, ये सब समझना आवश्यक है। तो हम एनालाइज करेंगे कैसे टॉपिक्स को। देखिए तीन फैक्टर्स हैं, एक कनेक्शंस देखिए, आउटकम्स जो मैंने कहा सॉल्यूशंस देखिए, क्या सॉल्यूशन है उस चीज़ के, और जो आपका कंटेंट है उसको आप कैसे इसमें फ्रेम करेंगे। तीन चीज़ें आपके इस Society आंसर का, Society के टॉपिक को सॉल्व करने में हेल्प करेगी। कि अगर आपने देखा कि क्वेश्चन पूछा जा रहा है कम्युनलिज्म पर या सेक्युलरिज्म पर, कम्युनलिज्म बढ़ रहा है, अब आपको सीधा देखना चाहिए कम्युनलिज्म पहले जो मैंने बोला वाई, क्यों बढ़ रहा है, what communalism होता क्या है और कैसे बढ़ रहा है। तीन चीज़ें आपने सोची, तीन डायमेंशन में आप सोचेंगे। फिर आप सोचेंगे कि भाई इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म। मैं आंसर कर नहीं रहा, मैं बता रहा हूँ आप कैसे आप फ्रेम कर सकते हैं। ये सब सोचने में टाइम नहीं लगता, प्रैक्टिस बिल्ड करने की बात होती है। फिर आप लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन में सोचेंगे अच्छा क्या हो सकता है, क्या हम एजुकेशन को ठीक से सेकुलराइज करें, या हम जो हिस्टेरिया सोशल मीडिया पे फैल रहा है, जो फेक न्यूज़ उन्हें कंट्रोल करें, कम्युनलाइजेशन ऑफ politics जो हो रही है उसे रोकें। और शॉर्ट टर्म में क्या करें, शॉर्ट टर्म में आप उन लोगों को कड़ी से कड़ी सजा दें जो ऐसे काम कर रहे हैं, जिससे कि कम्युनल हार्मनी ख़राब होती है। ऐसी पब्लिकेशंस, फेक न्यूज़ को बंद करें, कंट्रोल करें। आप और ज़्यादा स्कूल स्ट्रक्चर को थोड़ा चेंज करें, आप कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स कम्युनिटीज़ के बीच में बढ़ाएं, लॉ एंड ऑर्डर को स्ट्रेंथन करें। और रिफॉर्म्स तो लॉन्ग टर्म होते हैं, शॉर्ट टर्म रिफॉर्म्स कैसे स्टार्ट करने उस दिशा में आप सोच सकते हैं। देखिए ये एक बेयर बोन स्ट्रक्चर है, यहाँ मैंने कोई फैंसी चीज़ इस्तेमाल नहीं करी, बस मैं बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ जो आपको भी पता है कि आपके घर के बाहर अगर दंगे हो जाए, हो सकते हैं कम्युनल डिसहार्मनी की वजह से, संप्रदाय संप्रदायवाद की वजह से, तो क्या कारण है? राजनीतिक कारण आपको भी पता है, सामाजिक कारण आपको भी पता है, बस उसको लिखना है आंसर में। तो इस तरह आपको दिखता है कि भाई क्यों हो रहा है, वाई, तो हमें पता है पॉलिटिसाइजेशन इसका एक रीज़न है, लोगों में कंपैरेटिव, अ, कह सकते हैं आपकी डिससेटिस्फैक्शन है, यानी असंतोष की भावना है। क्या है कम्युनलिज्म, जो वही ये वो कंटेंट है जो आपको पूरा पूरा लिखना है, कम्युनलिज्म ये है, ये हमारे कंटेंट में लिखा हुआ है, वहाँ जो, जो भी आपको मेंस में अपना कंटेंट बनाया वहाँ से लिखना है। या फिर कम्युनलिज्म को आपने सिंपल भाषा में एक लाइन में भी आप एक्सप्लेन कर सकते हैं और कैसे हो रहा है ये भी आपको पता है। पर ये जो स्ट्रक्चर है ना, एक बार आपको दिमाग में घुस गया, अच्छा क्या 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 सोल्यूशन है, फिर आपको जो लग रहा है, जो क्वेश्चन एग्जैक्टली पूछ रहा है, आप उसको आंसर कर सकते हैं। ये हो गया आपके कनेक्शंस बिल्ड करना, पॉलिटिक्स की वजह से हो रहा है, अ, कुछ लोग ज़्यादा अमीर हो रहे हैं, कुछ गरीब हो रहे हैं। जो गरीब तबका है वो चाहता है कि भाई नहीं, अ, जो ये इनके पास, अ, पैसा ज़्यादा है किस कम्युनिटी के पास, वो किन्हीं गलत तरीकों से आया होगा, फिर उनकी भावनाओं को भड़काना एक तरीका है, उनकी भावनाओं को भड़काना एक तरीका है। फिर आउटकम्स की बात आती है, कैसे हम टॉपिक को समझ के और फ्रेम कर सकते हैं अपने आंसर। सोल्यूशन हमने सोचा कम्युनलिज्म में क्या है, और जैसे जैसे मैंने बोला कि यहाँ कंटेंट यूज़ होता है कि क्या फॉर्म, क्या डेफिनेशन है कम्युनलिज्म की, क्या कनेक्शन सही है और कहाँ पे आपको लिमिट करना है, क्या आप बोल नहीं सकते आंसर्स में, ये भी इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि भाई आप किन्हीं लोगों का नाम ले लें बिना, क्योंकि आपकी ऐसी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है या आपको ऐसा लग रहा है, वो नहीं करना है। एक न्यूट्रल ऑब्जेक्टिव आंसर लिखना है, वो आपको करना यही है इस फ्रेम, इस पूरे टॉपिक का आंसर। देखिए प्रीवियस क्वेश्चंस में आप जब देखेंगे वहीं से आपको टॉपिक, सिलेबस, कनेक्शंस, कीवर्ड्स और एग्जामिनर क्वेश्चन के साथ कहाँ जा रहा है, ये सब समझ आ जाएगा। तो आप स्ट्रक्चर को मैप करेंगे, कंटेंट भरेंगे और पिक्चर को कंप्लीट कर देंगे। वही जो मैं आपको समझा रहा हूँ कि आप देखेंगे क्वेश्चन किस टॉपिक से है, ये आपको Indian Society को देख के ऐसे ही पता लग जाएगा अच्छा ये टॉपिक है। लेकिन अगर आप व्हाट वाई हाउ वाला जो कॉन्सेप्ट मैंने बताया उसका इस्तेमाल करेंगे, Society बेटर तरीके से आप सॉल्व कर पाएंगे। हम आगे टॉपिक में यही करेंगे, हर पार्ट पे अलग अलग डिस्कशन करेंगे, कोशिश करेंगे आपकी थॉट प्रोसेस भी बिल्ड हो। अब जैसे कुछ क्वेश्चन मैं दिखाता हूँ आपको, जैसे इस साल जो क्वेश्चन आए थे, जो मैंने कहा था कि आप सोच सकते हैं क्वेश्चन आने वाले हैं, Covid nineteen pandemic accelerated class inequalities and poverty in India. अब आज कुछ दिनों पहले रैंक आई थी India की, हंगर वंगर बढ़ गया है, इनइक्वालिटी बढ़ गई है, पॉवर्टी बढ़ गई है। पिछले साल पता ही सबको हो रहा है कोविड की वजह से। ये क्वेश्चन सिंपल था, जो आने वाला था आया। Has caste lost its relevance in understanding the multicultural Indian society? Elaborate your answer with illustrations. तो आपके जो भी एग्जाम्पल हैं, या तो आप खुद के लिख सकते हैं, या जो आप पढ़ रहे हैं कंटेंट उसमें हो सकता है उसका आंसर। पर हो diversity and pluralism India under threat due to globalisation. Globalisation पे क्वेश्चंस पहले भी कई बार आए हैं, फिर इस साल रिपीट हुए। यहाँ पे ग्लोबलाइजेशन पे स्पेसिफिकली ग्लोबलाइजेशन नहीं पूछ रहे, वो पूछ रहे हैं are diversity and pluralism India under threat due to globalisation. या तीन कीवर्ड्स हैं, डाइवर्सिटी प्लूरलिज्म, सॉरी दो कीवर्ड्स हैं, डाइवर्सिटी प्लूरलिज्म और ग्लोबलाइजेशन इन India, राइट। उसमें क्या थ्रेट है ग्लोबलाइजेशन की वजह से। अब यहाँ आप थॉट प्रोसेस ही बिल्ड करें, ग्लोबलाइजेशन भाई पहले होता क्या, what is this, why is this, क्या कौन रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए, इन सब चीज़ों को सोचना होगा। तब आप सोचेंगे डाइवर्सिटी और प्लूरलिज्म आप कैसे India की डिफाइन करते हैं, क्या सही में वो प्रभावित हो रही है या नहीं हो रही है। अपने हिसाब से आप आंसर Society में कर सकते हैं, यही खास बात है जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू है। तो जो भी कंटेंट आपके पास है, जो आपको लगे कि इस आंसर को बेहतर तरीके से आप आंसर कर सकते हैं, तो वो आप लाइन ऑफ थॉट ले सकते हैं। इसलिए यहाँ पे ये प्रॉब्लम नहीं है कि भाई मुझे कुछ टॉपिक ही नहीं पता, वो आपका अपना ओपिनियन पूछ रहे हैं, बस ओपिनियन बिल्ड कैसे करना है इस टॉपिक के लिए वो समझना ज़रूरी है। फिर custom tradition suppress region leading to obscurantism, do you agree? अब ऑब्स्क्यूरेंटिज्म की बात जब आती है उससे रिलेटेड है सुपरस्टिशन। क्या सुपरस्टिशन ऑब्स्क्यूरेंटिज्म बढ़ रहा है या नहीं? क्या जो कस्टम ट्रेडिशन है क्या हमेशा इसको बढ़ाते हैं? हमेशा तो नहीं बढ़ाते हैं, लेकिन कहीं कहीं ज़रूर बढ़ाते हैं। आपने हाल में देखा होगा कि बच्चे को एक कढ़ाई में डाल के पानी में, अ, कुछ, कुछ हो रहा था, वहाँ कुछ पूजा वगैरह कुछ कर रहे थे, वो, वो एक, अ, अंधविश्वास वाला ट्रेडिशन है जहाँ उस बच्चे को आ, जल, जल सकता था, बच्चा गर्म पानी में बैठाया हुआ था उसको। तो इस तरह के जो एग्जाम्पल्स हैं वो क्या दिखाते हैं? वो ये अंधविश्वास दिखाते हैं जिन्हें रोकना हमारा काम होना चाहिए। अब how have digital initiatives India contributed to the functioning of education system in the country, elaborate your answer. यहाँ डिजिटल इनिशिएटिव्स की बात आ रही है, आप खुद एक डिजिटल इनिशिएटिव इस लेक्चर को देख रहे हैं। यूट्यूब ने आपके जीवन को कैसे बदला है आप वो डिफाइन कर सकते हैं, राइट। तो वो चीज़ें कैसे India में जो ओपन कोर्सेज गवर्नमेंट ने लॉन्च किए हैं, या कैसे अब जो बड़े बड़े कोर्सेज बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ के घर बैठे आप कर सकते हैं, और कैसे प्राइमरी लेवल पे, सेकेंडरी लेवल पे, सीनियर सेकेंडरी लेवल पे या दूर दराज के इलाकों में ज़्यादा बेहतर तरीके से एजुकेशन सिस्टम काम कर सकता है ड्यू टू डिजिटल इनिशिएटिव्स। और कौन कौन से डिजिटल इनिशिएटिव्स हैं, ये सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, उसके लिए आपको बस पढ़ना था। और ये ऐसे क्वेश्चन कई बार पिछले बार डिस्कस हुए थे, डिजिटल India के बाद टॉपिक लिस्ट भी आई थी, वहाँ से आप इसको कर सकते हो। तो आप देख रहे हैं कि क्वेश्चन तो उतने मुश्किल नहीं है, उनको आंसर करना किस तरह से है वो इंपॉर्टेंट है। अब एक क्वेश्चन देखते हैं, discuss the social problems which originated out of speedy process of urbanisation in India. ये 200 वर्ड का क्वेश्चन पूछ, पूछा गया था, इस बार भी ग्लोबलाइजेशन का क्वेश्चन आया है। तो ग्लोबलाइजेशन के सभी डायमेंशंस आपको कवर आपने नहीं किए अगर Society के लिए, तो फिर आप गलत कर देंगे। जब जबकि लड्डू है बिल्कुल, दो बार क्वेश्चन आ चुका है ग्लोबलाइजेशन में, तीसरी बार रिपीट हुआ है, तो you are suppose to write a very good answer. पर पॉइंट ये है कि आप उसमें समझेंगे कैसे। फॉर एग्जाम्पल इसमें कोर पॉइंट क्या है, discuss the social problems originated out of speedy process of urbanisation of India. पहली बात कि India में अर्बनाइजेशन का प्रोसेस स्पीडी हुआ है क्या? हुआ है तो कैसे स्पीडी प्रोसेस हुआ है? एग्जाम्पल के लिए आप India के शहरों को देखिए, Mumbai is overcrowded, Delhi is overcrowded, which city is not overcrowded जहां अर्बनाइजेशन प्लान तरीके से हो। फॉर एग्जाम्पल चंडीगढ़ एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है जहां पे शहर ढंग से प्लान हुआ पड़ा है। अगर आप इन तीनों शहरों में जाएंगे तो आपको सीधा क्लियरली दिखेगा डिफरेंस। दिल्ली स्प्रेड आउट हो रहा है बाहर की तरफ, सब सिटीज़ की तरफ, द्वारका, रोहिणी, एनसीआर वगैरह वगैरह। लेकिन मुंबई के पास स्पेस नहीं था, वो आइलैंड में है, तो वो पूरी तरह से क्रैम्ड अप हो चुका है। और ये अचानक से जो अर्बनाइजेशन हुआ उसका क्या इंपैक्ट हो रखा है, क्या इंपैक्ट हो रहा है, और इसमें आपको डिस्कस करनी है सोशल प्रॉब्लम्स। आप कहेंगे भाई सोशल प्रॉब्लम्स क्या होगी, चोरी हो रही होगी, लोगों को सैनिटेशन का इशू होगा, यही दो चार चीज़ें होंगी और क्या होगा। लेकिन अगर आप थोड़ा और डिटेल में जाए अर्बनाइजेशन की, भाई स्पीडी प्रोसेस, तुरंत अर्बनाइजेशन हुई है, एनसीईआरटीज़ में टॉपिक हमने कवर किया है, हम अपने जीवन में जी रहे हैं एक शहर में, अगर आप गए गए ही होंगे मुझे उम्मीद है, नहीं भी गए तब भी चलता है काम, आपको पता ही रियलिटी क्या है वहाँ। ओवर क्राउडिंग हो रही है, ओवर क्राउडिंग से क्या हो सकता है और कैसे इसने शेप अप किया India को। तो आप, आप पहले सब्सटेंशिएट करेंगे कि दिमाग में कि भाई क्या चीज़ है जो अर्बनाइजेशन को स्पीड अप कर रही है, क्या सोशल प्रॉब्लम है इंडियन कॉन्टेक्स्ट में। इंडियन कॉन्टेक्स्ट स्पेशल इसलिए हो जाता है क्योंकि India में फैमिली स्ट्रक्चर पूरी तरह चेंज हो चुका है पहले के मुकाबले, राइट। अब अगर हम इसी टॉपिक को देखें, अप्रोच कैसे होंगे, क्या हम केवल सोशल प्रॉब्लम्स को ही डिस्कस करेंगे?
नहीं। Should we talk about speedy process originated and led to social problems? बिल्कुल, ये तो करना चाहिए ना भाई, कैसे हुआ। तो इसमें हम क्या देख सकते हैं कि क्या-क्या सोशल प्रॉब्लम्स हैं और क्यों वो इन प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन की वजह से ही ज़्यादा हुए हैं और इतने रैपिड क्यों हो गए। आपको ये स्ट्रक्चर आपका आंसर कैसा है वो बता रहा है कि अप्रोच आपके करेक्ट आंसर क्या होनी चाहिए। पहले आप मेंशन करेंगे, अर्बनाइजेशन डिफाइन कर सकते हैं एक लाइन में अगर आप करना चाहें तो, और फिर आप सीधा टॉपिक पे आएंगे कि सोशल प्रॉब्लम्स है क्या और वो सोशल इश्यूज कौन से हैं। अगर आप पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं, सैनिटेशन की बात कर रहे हैं, सोशल एनवायरनमेंट की बात कर रहे हैं, एनवायरनमेंट की बात कर रहे हैं, आप कहेंगे मैं एनवायरनमेंट की बात क्यों कर रहा हूँ, यहाँ तो बात सोशल प्रॉब्लम्स की है, एनवायरनमेंट तो एक अलग समस्या है, पर एनवायरमेंटल समस्याएं जो हैं वो भी हमारे सोशल प्रॉब्लम से इसकी वजह से ही हुई हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हॉस्पिटल्स एक ही जगह हैं सारी और सारे लोग वहीं जाएंगे, हर तरह के बीमार लोग, और वो ओवर क्राउडेड हॉस्पिटल होगा तो वहाँ बीमारियाँ फैलने का ज़्यादा खतरा होगा। अब सुपर बग की बात हम बात कर लें, super bug ND New Delhi super bug भी इसको कहते थे, जो कि बहुत ही एक अजीब सा नाम था, जो शायद कहा जाता था कि India में जो मेडिकल टूरिज्म उसे रोकने के लिए भी कहीं ऐसा ही प्लान तो नहीं था, पर मान लीजिए न्यू दिल्ली सुपर बग एक ऐसा सुपर बग था जो कि India के अस्पताल में देखा गया, जिससे कि आप रेसिस्ट हो जाते हैं कुछ एंटीबायोटिक्स से, तो फिर आपके ऊपर एंटीबायोटिक्स काम नहीं करती, कुछ दवाइयाँ आपके ऊपर काम नहीं करती। वो इसलिए हुआ था, इतना ज़्यादा ओवर क्राउडेड सिचुएशन हो गया था इंडियन हॉस्पिटल्स में और वो प्रिपेयर नहीं थे उतने लोड को लेने के लिए। तो वो भी रिलेटेड है किससे, ओवर क्राउडिंग से। ओवर क्राउडिंग क्यों हुई? क्योंकि अस्पताल आपके बाकी शहरों में नहीं है। सोशल अनरेस्ट हो रहे हैं, क्राइम कंजेशन हो रहा है, फैमिली सिस्टम में प्रभाव पड़ रहा है। फैमिली सिस्टम में प्रभाव पड़ेगा तो क्या होगा, बच्चों पे प्रेशर पड़ेगा, इसी लोनलीनेस इन फैमिलीज। ये आंसर नहीं है, स्ट्रक्चर है जिस जिस दिशा में आपको सोचना है वो हम आंसर बाद में डिस्कस करेंगे। एक जो वे ऑफ थिंकिंग है वो आपको यहाँ डेवलप करनी है, और कोर आइडिया जो हम इस टॉपिक में करेंगे कैसे, वो इस तरह से होगा। अगर हम जैसे एक टॉपिक कर रहे हैं कॉम्पोजिशन ऑफ Indian Society या कोई भी Society है, तो कैसे कॉम्पोज होगी वो, क्या होते हैं उसके factors, population, territorial base, mutual awareness, shared culture, psychic unit. Normally ये चार पांच टॉपिक आपको पता है, अच्छा Society का ऐसा पार्ट होता है। इस पर थोड़ी अगर आप और आगे जाएं, what is population, what is territorial base, no, mutual awareness क्या होती है। मुझे पता है आप हैं यहाँ स्टूडेंट हैं, पढ़ रहे हैं, यूपीएससी के स्टूडेंट्स की भी एक कम्युनिटी है, उन्हें पता है कि एक और एस्पिरेंट है वो भी पढ़ रहा है, वो क्या पढ़ रहा होगा या उनकी क्या समस्याएं हो सकती है, हमें पता है। तो इसलिए हम उसके हिसाब से कंटेंट लेके आते हैं, वीडियोस बनाते हैं या जो भी कोर्सेज लॉन्च करते हैं। हमें पता है कि आप, आप हैं और we have, we share a bond wherein we discuss things and we know about each other. मतलब अवेयर मैं भी हूँ और आप भी हैं कि हाँ OnlyIAS एक चैनल है, हमें पता है अच्छा स्टूडेंट्स हैं जो OnlyIAS को देख रहे हैं। Society तभी बनती है, कोई भी हो, तो Indian Society में म्यूचुअल अवेयरनेस अगर नहीं होगी तो Society नहीं होगी। आप सिर्फ अपने कमरे में, आपको मतलब ही नहीं है कोई और एग्जिस्ट कर रहा है नहीं कर रहा, उसकी क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है, कोई मतलब ही नहीं। एक साइकिक यूनिटी की बात आती है। अब आप मुझसे मिले नहीं हैं, मैं आपसे मिला नहीं हूँ, आप ये वीडियो फिर भी देख रहे हैं, हम सोच रहे हैं अच्छा हमारी एक रिलेशनशिप है जहाँ मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप पढ़ रहे हैं, तो इससे साइकिक यूनिटी जहाँ आप सोच रहे हैं अच्छा कि हाँ हमें इस चैनल पे वीडियोस देखने हैं या हमें ये कंटेंट यहाँ से सीखना है, या फिर आप बैठे हैं, मैं जानता हूँ आप भी इंडियन हैं, मैं भी इंडियन हूँ, वी शेयर अ बॉन्ड। जो बॉन्ड रियलिटी में तो कुछ नहीं है, मैं आपसे कभी मिला नहीं हूँ, आप मुझे जानते नहीं हैं, पर because we share a psychic unity, मानसिक रूप से हम सोचते हैं हम सेम है, इसे कहते हैं कंस्ट्रक्टेड रियलिटी।
और अक्सर रियलिटीज़ कंस्ट्रक्टेड ही होती हैं। इंडियन क्या, India क्या, India कोई एग्जिस्ट तो करता नहीं कि भाई ये India है, वो तो हमारी, हमने माना है कि हाँ India एक कंट्री है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, अगर हम कुछ मानेंगे नहीं, अगर हम मेंटली कुछ डिफाइन नहीं करेंगे तब तो लोग जी नहीं पाएंगे। Society work on that aspect, तभी तो हम कहेंगे कि भाई ये हमारा कल्चर है, हम आपस में शेयर करते हैं। तो ये सारे फैक्टर्स जो है इन पे डिटेल डिस्कशन करना ये हमारा काम होगा। Previous year क्वेश्चन एनालाइज करेंगे हम, टॉपिक्स को, न्यूज़पेपर्स को ढंग से कैसे पढ़ना है उस पर डिस्कस करेंगे और एक एक टॉपिक, एक एक क्वेश्चन को एक एक सीरियस वे में हम समझेंगे और कोशिश करेंगे Society में सिर्फ आपको Society के टॉपिक्स ही नहीं, इसका इस्तेमाल ऐसे में कैसे करना है, एथिक्स में कैसे करना है, उन सब की पूरी प्रिपरेशन कराई जाए। तो ये हमारा कोर तरीका होगा Society को अप्रोच करने का, जिसमें हम पेपर वन, पेपर टू दोनों के एरियाज को कवर करेंगे और काफ़ी डिटेल्ड एनालिसिस और डिटेल्ड रूप से इन चीज़ों को समझेंगे। तो आज इस टॉपिक के लिए इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much and have a nice day. Keep watching onlyias.